नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा अभी आप लोगों ने दो तीन महीने पहले सुना ही होगा कि हमारे Jammu कश्मीर के रायसी डिस्ट्रिक्ट में 5.9 मिलियन टन का लिथियम रिजर्व मिला था। तो दोस्तों इंडिया के लिए एक और बहुत बड़ी गुड न्यूज़ सामने आ रही है कि भारत के ही राजस्थान राज्य के टेगाना में भारत का सबसे बड़ा लिथियम रिजर्व मिला है। ये लिथियम रिजर्व Jammu कश्मीर के लिथियम रिजर्व से भी ज़्यादा बड़ा है और इससे इंडिया ना सिर्फ सेल्फ सफिशिएंट बन सकता है, साथ ही साथ वह अदर कंट्रीज को एक्सपोर्ट भी कर सकता है। हालांकि अभी तक इसके अमाउंट यानी कितने टन का है इसके बारे में पता नहीं चल पाया है, but geological survey of India और माइनिंग ऑफिशियल ने ये क्लेम किया है कि इसकी कैपेसिटी Jammu कश्मीर के लिथियम रिजर्व से भी ज़्यादा है। दोस्तों बताया जा रहा है कि जो इंडिया की लिथियम डिमांड है उसका 80% अब इससे पूरा हो सकता है और इससे इंडिया को बहुत ही फायदा होगा, क्योंकि लिथियम के लिए हमारी डिपेंडेंसी चाइना पर ही है। तो अब कहीं ना कहीं इससे चाइना की मोनोपोली भी खत्म हो जाएगी। अब दोस्तों मैं आप लोगों को इसकी एग्जैक्ट लोकेशन बताता हूं जहां पर इस लिथियम रिजर्व को फाउंड किया गया है। तो इसको राजस्थान के नागपुर डिस्ट्रिक्ट में टेगाना रीजन के जो रेनावत हिल्स हैं उसके सराउंडिंग एरियाज में खोजा गया है। और दोस्तों इस हिल की अपनी एक हिस्ट्री है। इंडिपेंडेंस से पहले ब्रिटिशर्स यहाँ से टंगस्टन मिनरल को निकालते थे और इस टंगस्टन मिनरल का यूज करके वो वार मटेरियल बनाया करते थे। और जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ तब इस टंगस्टन मटेरियल का यूज एनर्जी और हेल्थ सेक्टर में किया जाने लगा। और दोस्तों बताया जाता है कि यहाँ पर लगभग 1500 लोग काम किया करते थे, लेकिन साल उन्नीस सौ बानबे उन्नीस सौ तिरानबे में चाइना चीप एक्सपोर्ट पॉलिसी के माध्यम से टंगस्टन को पूरे वर्ल्ड में बहुत ही कम दामों पर एक्सपोर्ट करने लगता है, जिससे जो इंडिया का टंगस्टन मिनरल है वो महंगा होने के कारण चाइना से कम्पीट नहीं कर पाया। अब दोस्तों हम लोग जान लेते हैं कि लिथियम का यूज कहां-कहां पर होता है। तो लिथियम एक नॉन फेरस मेटल है जिसका उपयोग मोबाइल, लैपटॉप, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल और लिथियम आयन बैटरी को बनाने में किया जाता है। दोस्तों लिथियम के अंदर केमिकल एनर्जी होती है जिसको हम लोग इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करके यूज करते हैं। आज के समय में इंडिया लिथियम के मामले में कंप्लीटली अदर कंट्रीज पर डिपेंड करता है। हमको अपना अधिकतर लिथियम चाइना या फिर गल्फ कंट्रीज से इंपोर्ट करना पड़ता है। और जैसा हमने आपको पहले बताया ही कि इसका use electric batteries, mobile phone, laptop में किया जाता है, इसीलिए इसकी डिमांड लगातार बढ़ती जा रही है और इसीलिए इसको व्हाइट गोल्ड के नाम से भी जाना जाता है। वहीं अगर हम पूरे वर्ल्ड में एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन की बात करें तो वर्ल्ड की सभी कंट्रीज फ्यूल एनर्जी को छोड़कर ग्रीन एनर्जी पर ज़्यादा फोकस कर रही हैं और इस काम में लिथियम बहुत ही वाइटल रोल प्ले करने वाला है, क्योंकि चाहे सोलर पैनल्स हो, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हो, इन सबको बनाने में लिथियम का यूज होता ही होता है।
और दोस्तों आपको तो पता ही है कि अगर वर्ल्ड की सारी कंट्रीज ग्रीन एनर्जी की तरफ फोकस करेंगी तो इससे कार्बन एमिशन को भी कंट्रोल किया जा सकता है, जिससे जीरो कार्बन एमिशन के टारगेट को भी अचीव किया जा सकता है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि भारत ने भी 2070 तक नेट जीरो कार्बन एमिशन के गोल को सेट किया है और इसीलिए अगर वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट को माने तो इसके अकॉर्डिंग 2050 तक लिथियम की जो डिमांड है वो 500% तक इंक्रीज होने वाली है। और ऐसी स्थिति में Rajasthan के अंदर लिथियम का मिल जाना न केवल Rajasthan बल्कि पूरे देश की इकोनॉमी के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, वर्ल्ड का लार्जेस्ट lithium reserve 20 मिलियन टन का है जो बोलीविया में स्थित है। और इसके अलावा दुनिया का 50% lithium reserve तीन South American countries Bolivia, Chile और अर्जेंटीना में स्थित है, जिसको लिथियम ट्रायंगल के नाम से भी जाना जाता है। वहीं अगर हम बात करें लिथियम रिफाइनिंग की तो उसमें चाइना नंबर एक पर है, वो 75% लिथियम को रिफाइन करता है, जबकि चाइना के पास उसका अपना लिथियम रिजर्व मात्र 5.1 मिलियन टन ही है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि भारत में लिथियम का मिल जाना बहुत बड़ी बात है, लेकिन भारत के पास अभी तक इसको रिफाइन करने के लिए रिफाइनरी मौजूद नहीं है। तो भारत को रिफाइनरी की स्टेब्लिशमेंट पर ध्यान देना होगा, अदरवाइज हम ऐसे सालों साल तक चाइना से लिथियम परचेज करते रहेंगे और हम अपनी विदेशी मुद्रा गंवाते रहेंगे और हमारी चाइना से डिपेंडेंसी कभी कम नहीं होगी। अब दोस्तों आइए देखते हैं कि इंडिया अपने यूज के लिए लिथियम कहां से इंपोर्ट करता है। तो इंडिया अपने टोटल लिथियम का 53.76% चाइना से इंपोर्ट करता है। फाइनेंशियल ईयर 2021 में इंडिया ने 6000 करोड़ रुपए का लिथियम इंपोर्ट किया था, जिसमें 3500 करोड़ रुपए का लिथियम अकेले चाइना से इंपोर्ट किया था। और दोस्तों इसीलिए हमारे ऑफिशियल्स कह रहे हैं कि Rajasthan में इस लिथियम रिजर्व के मिल जाने से अब चाइना की मोनोपोली खत्म हो जाएगी और इंडिया अपने ग्रीन एनर्जी के टारगेट को अचीव करने के लिए सेल्फ सफिशिएंट हो जाएगा। अब हमें चाइना से लिथियम इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा। तो union minister of mines and parliamentary affairs Pralhad Joshi ji ने बताया है कि जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने Rajasthan के रनावत हिल्स के पास हाई ग्रेड क्वालिटी का tungsten, lithium as well as four other minerals को भी खोजा है। दोस्तों I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।